दोस्तों नमस्कार, मेरी बात है विशेष, मैं हूँ देवेश। दोस्तों जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, यूक्रेन पुतिन साहब के लिए अफगानिस्तान बन चुका है। एक तरफ यूक्रेन को भर भर के हथियार मिल रहे हैं अमेरिका और यूरोप से दान में, उसके ठीक विपरीत रूस को मदद नहीं मिल रही है, यहाँ तक कि चीन तक से। चाइना ने रूस के साथ जीने मरने की कस्में खाई थी और आज चीन ने रूस को अकेले मरने के लिए छोड़ दिया है यूक्रेन के मैदान में। इस दौरान रूस के विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं। तो दरअसल मेन इश्यू क्या है इस यात्रा का? मेन इश्यू यह है कि भारत ने रूस को करना था पेमेंट। कई सारी डिफेंस डील्स हुई थी, उनके लिए भारत ने जो है रेगुलर पेमेंट करना पड़ता है रूस को। तो भारत की देनदारी है करीबन करीबन दस हजार करोड़ की, एक दशमलव तीन बिलियन डॉलर की। भारत को यह पेमेंट देना है रूस को। हम यह बिल्कुल भी मना नहीं कर रहे हैं कि हमें पेमेंट नहीं देना है, हमें पेमेंट देना है, हम पैसा लिए तैयार खड़े हैं। दिक्कत यहाँ आ रही है दूसरी, भारतीय बैंक जिन्हें पेमेंट करना है उनके पांव कांप रहे हैं, साथ में जो रशियन बैंक हैं वह भी घबरा रहे हैं। रशियन बैंक्स पर डायरेक्टली अमेरिकन प्रतिबंध हैं तो उनका डरना वाजिब है। साथ में जो भारतीय बैंक हैं वह बच रहे हैं कि इनडायरेक्टली कहीं उन पर भी प्रतिबंधों का दुष्प्रभाव ना पड़े। तो दोनों तरफ चिंताएँ वाजिब हैं। अब देखिए, रूस ने जो है करीबन 14 मार्च के लगभग भारत को लिखित में रिक्वेस्ट भेज दी थी कि आप हमें दस हजार करोड़ का ये पेमेंट दे दें, लेकिन फिर भी बात क्यों अटकी हुई है? कई सारे विकल्प हैं। रूपी रूबल की पेमेंट मैकेनिज्म खड़े किए जाने की बात चल रही है। दस हजार करोड़ भारत से पेमेंट ले रहे हो, उसकी जगह आप हमें कच्चा तेल दे दो। ये बात समझ में आती है कि इस दौरान रूस को कच्चा तेल देने में दिक्कत होगी, उसको पेमेंट चाहिए, करेंसी चाहिए, समस्या समझ में आती है। लेकिन इन सब समस्याओं का समाधान संभव है। रूस के विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं तो रूपी रूबल पेमेंट मैकेनिज्म खड़ी कर लो। यहाँ पर समस्या थोड़ी अलग है, थोड़ी हटके है। पंद्रह बीस दिनों का डिले इसलिए हुआ क्योंकि बीच में रूस के दो मन हो गए, रूस असमंजस में आ गया। रूस ने भारत में जो चाइनीज बैंकों की ब्रांच है उनसे बातचीत चालू कर दी कि क्या चाइनीज करेंसी की मदद से रूस को पेमेंट हो सकता है। दोस्तों इसी बात से हमें गहरी आपत्ति है। भारत ने पेमेंट करना है, रूस को पेमेंट लेना है, यह पूरा द्विपक्षीय मामला है, इसमें तीसरे पक्ष को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए।
यदि हम डॉलर से निकलकर चाइनीज़ करेंसी पर निर्भर हो गए तो यह ऐसा होगा जैसे हम कुएँ से निकलकर खाई में गिर पड़े, आसमान से गिरकर खजूर पर लटक गए। रूस और भारत के बीच आपसी पेमेंट की समस्या का यदि स्थायी समाधान निकाला जाना है तो रूपी रूबल पेमेंट मैकेनिज्म खड़ी करनी होगी। हाल फ़िलहाल चाइनीज़ करेंसी को इन्वॉल्व करना ऐसा होगा मानो हम आज की समस्या को कल पर टाल रहे हैं। चाइनीज़ करेंसी को इन्वॉल्व करना दोनों रूस और भारत दोनों के लिए घातक साबित होगा। इसलिए रूस के विदेश मंत्री भारत आए। हमने इसी चैनल पर कई सारे विकल्पों की चर्चा करी है। ये विकल्प रूस के विदेश मंत्री को भी पता है। कुल मिला के समस्या गहरी है, लेकिन समाधान भी कई सारे ऊपर तैर रहे हैं। किसी ना किसी एक समाधान को ले लिया जाए, डिविडेंड फॉर ऑयल कर दिया जाए। भारत और रूस यदि टेबल पर बैठकर कोशिश करेंगे तो कामयाब भी होंगे। लेकिन रूस से आग्रह है, कृपा करके चीन को इन्वॉल्व ना करें। आप चीन का मुद्दा जितनी बार उठाएँगे उतना ही इस पेमेंट प्रोसेस में डिले होगा। आप मामले को कॉम्प्लिकेट ना करें, समस्या को उलझाएँ नहीं, सुलझाएँ। भारत से रूस को पेमेंट हो या रूस को भारत पेमेंट हो, द्विपक्षीय पेमेंट होना चाहिए और इस द्विपक्षीय पेमेंट मैकेनिज्म में चाइनीज़ करेंसी का दूर दूर तक कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। दोस्तों, यह था हमारा मत। यदि हमारे मत से आप सहमत हैं तो चैनल को कर लीजिए अभी के अभी सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।